मेरे प्रिय दोस्तों नमस्कार, आज फिर से ITI GYAN TUBE में आपको स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने यह सीखेंगे कि आपको थ्रेड के बारे में जो Fastner का जो एक मूल आपको एक संरचना होता है उसके बारे में हम लोग सीखेंगे। जैसे कि आपको Fastner के बारे में आप जान रहे हैं कि आपको Fastner क्या होता है। Fastner एक बंधक होता है जो किसी मशीन का रूप देने में वह सहयोग करता है। ठीक है, मशीन के रूप देने के लिए Fastner बहुत ज़रूरी होता है, जो वह आपको तीन प्रकार से Fastner आपको दी जाती है। जैसे कि आपको अस्थाई, अस्थाई, अर्ध अस्थाई, जिसमें आपको Fastner में जैसे अस्थाई के लिए, ठीक है, अस्थाई के लिए आपको थ्रेड जो होता है, ठीक है, थ्रेड बहुत ही उपयोगी होता है। तो थ्रेड के बारे में अच्छी तरह हम लोग जानेंगे, ताकि थ्रेड के बारे में अच्छी तरह जानेंगे, जिसके लिए आपको इस वीडियो को पूरे देखें और अच्छी तरह आपको इसको ज्ञात करें। ठीक है, तो इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर ले, शेयर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले, ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाएं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसको ध्यान देंगे बारीकी से आप। जैसे अस्थायी Fastner जो होता है, जैसे कि Nut Bolt स्टड है ना इत्यादि जो होते हैं आपको अस्थायी Fastner होते हैं। वह आपको जैसे पाइप को भी थ्रेड द्वारा अस्थायी रूप से जोड़ बनाते हैं, या आप समझिए कि स्क्रू या आपको नट एंड बोल्ट के द्वारा उस पर भी आपको थ्रेड होते हैं और उससे भी आपको मशीन को रूप जब देते हैं तो उस क्रम में उससे भी अस्थायी जोड़ बनाते हैं। और अस्थायी जोड़, अस्थायी जोड़, अर्ध अस्थायी जोड़ जब Fastner चैप्टर जब पढ़ाए थे तो उस क्रम में आपको बता भी चुके हैं, फिर थोड़ा सा ध्यान दे देंगे कि अस्थायी जोड़ जो होता है वो ऐसा जोड़ होता है अस्थायी जोड़ में, जैसे कि वेल्डिंग या ब्रेजिंग। तो वेल्डिंग जैसे मशीन के वैसे पार्ट्स जो कभी खोला नहीं जाएगा, ठीक है, वह आपको परमानेंट पार्ट्स होता है जो वह अस्थायी रूप से उसको जोड़े जाते हैं, वह फिर दोबारा नहीं खोले खोला खोले नहीं जाना है। ठीक है, तो ऐसे पार्ट्स को आपको अस्थायी अस्थायी Fastner बोलते हैं, अस्थायी फास्टनिंग बोलते हैं। जो क्रिया करते हैं जिस Fastner द्वारा अस्थायी अस्थायी Fastner द्वारा, तो उसको बोलते हैं अस्थायी फास्टनिंग कहते हैं। ठीक है, उसी तरह से हम लोग जो सेम आ जाते हैं आपको थोड़ा सा आपको डिफरेंट आएगा, जैसे कि अस्थायी Fastner में। तो अस्थायी Fastner जो होता है जैसे कि Nut Bolt स्टड स्क्रू इत्यादि होते हैं। तो इसमें आपको देखेंगे कि स्टड Nut Bolt ये सब जो होते हैं उसमें चूड़िया जो कटे होते हैं, थ्रेड जो कटे होते हैं, उसके द्वारा मशीन के पार्ट्स को आपको तैयार किया जाता है, मशीन के पार्ट्स को जो जोड़ा जाता है, तो उस क्रम में जोड़ने के क्रम में आपको यह थ्रेड बहुत ही उपयोगी होता है।
बिना थ्रेड से आपको अस्थायी बंधक नहीं बना सकते हैं और अस्थायी रूप से मशीन के पार्ट्स को नहीं जोड़ा जा सकता है और अधिकांशतः पार्ट्स जो होते हैं मशीन के अस्थायी रूप से ही जोड़ा जाता है। जैसे अस्थायी रूप के बारे में कहने का मतलब है कि फिर दोबारा हम उसको खोलकर और मेंटेनेंस करके या अन्य पार्ट्स को बदलने के लिए आपको खोलकर फिर दोबारा उस पार्ट्स को हम लगा सकते हैं। तो इसे हम बोलते हैं कि आपको अस्थायी Fastner बोलते हैं। जैसे अभी देखें कि Nut Bolt एंड स्टड इत्यादि जो होते हैं आपको अस्थायी Fastner होते हैं। उसी प्रकार से हम लोग देखेंगे कि आपको अस्थायी Fastner के बाद आप देखेंगे कि अर्धस्थायी Fastner क्या होते हैं। तो अर्धस्थायी Fastner में आपको पता होना चाहिए कि जैसे कि शोल्डर, ठीक है, रिवेट, ये सभी जो होते हैं जब जोड़ बनाते हैं मशीन को, मशीन को जब ज्वाइंट करते हैं, जैसे कि आपको देखेंगे कि आपको तेल टैंक, जैसे तेल टैंक तेल टैंक या आपको बड़े बड़े जो भी डला बड़ी जो होते हैं, जो भारी वाहन का, या आप समझिए कि इससे कोई भी जो होते हैं जैसे कि सीट मेटल का कार्य, उस क्रम में आपको सोल्डरिंग एंड रिवेटिंग का क्रिया होता है। तो उस क्रम में जब ज्वाइंट बनता है तो वह ज्वाइंट जो होता है अर्धस्थायी होता है। वह अस्थायी या अस्थायी नहीं जोड़ बनाकर अर्धस्थायी होता है, ताकि वह सीट से बना होता है और सीट जो होते हैं सीट पर रिवेटिंग क्रिया एंड सोल्डरिंग क्रिया ही की जाती है, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो जोड़ बनता है अस्थायी अर्धस्थायी जोड़ बनता है। उसको बाद है कि यह तो समझ गया है कि आपको Fastner में अस्थाई, अस्थाई, अर्धस्थाई जो जोड़ होता है वह किस प्रकार से आपको होता है और कौन से Fastner कार्य करता है। अब आते हैं हम लोग आपको थ्रेड पर, जो अस्थाई इस वीडियो में हम थ्रेड से ही लेकर रिलेटेड बनाया है, ठीक है। थ्रेड होता क्या है और और अस्थायी Fastner जो होता है, जो Nut Bolt पे जो चुरिया करता है या सिलिंड्रिकल जो सुराख में जो चुरिया करता है, जो आंतरिक चुरिया एंड बाहरी चुरिया, उसके बारे में हम लोग अच्छी तरह चर्चा करेंगे और उस थ्रेड से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपको वीवीआई बनता है उसको बताते हुए चलेंगे और उसको अच्छी तरह बारीकी से हम समझते हुए चलेंगे। थ्रेड कितने टाइप को होते हैं उसके बारे में भी हम लोग समझते हैं। देखिए आपको ध्यान देना है कि आपको यहाँ जो देख बना चुके हैं आपको बोर्ड पे यह चित्र जो आप देख रहे हैं, इस बोर्ड पे यह चित्र को देखेंगे कि आपको चित्र क्या है, यह बोर्ड मतलब यह देख रहे हैं कि Screw Thread Thermology का ये चित्र है, ठीक है। Screw Thread Thermology का चित्र है और Screw Thread Thermology में आपको पता होना चाहिए कि Screw Thread Thermology क्या होता है। तो Screw Thread Thermology मतलब थ्रेड का कौन कौन से भाग होते हैं, है ना, थ्रेड के कौन कौन से भाग होते हैं उस भाग के बारे में हम लोग अच्छी तरह जानेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख लीजिए कि कौन कौन से भाग है, यहाँ सभी नोट कर चुके हैं। और उसके बाद देखिए आपको एक्सिस लाइन है, ठीक है, एक्सिस लाइन है और इस एक्सिस लाइन में उसके बाद है कि आप यहाँ जो देख रहे हैं कि उभरा हुआ भाग है, ठीक है। तो उभरा हुआ भाग आपको क्रिस्ट इसको कहा जाता है और उसको बाद आपको यहाँ जो गहराई लिया हुआ भाग है, गहराई लिया हुआ भाग है आपको रूट कहते हैं और यह उभरा हुआ जितने हैं वह आपको क्रिस्ट कहते हैं।
उसको बाद आप देखेंगे जैसे Helix Angle क्या है, तो Helix Angle आपको पता होना चाहिए। जैसे कि जब हम पढ़ाए थे आपको गियर, तो उसमें गियर के टाइप में पढ़ाए थे कि आपको इसमें हेलिक हेलिकल गियर, अर्थात आपको एक एक्सिस से एक्सिस मतलब एक्सिस अक्ष के नुमा, अक्षनुमा आपको तिरछा किसी विशेष कोण पर अक्ष के नुमा तिरछा आपको कटा हुआ आपको ग्रूव होता है, ठीक है, तो वह कहलाता है आपको क्या है, हेलिक्स। उसी प्रकार से जब चूड़िया कटता है तो यहाँ आपको क्या है कि यहाँ आपको एक्सिस है और यहाँ एक्सिस है, और यहाँ आप यहाँ ध्यान देंगे कि Helix Angle जो हम ये देख रहे हैं कि यहाँ से जो चुरिया जो कटा जाता है, जैसे कि यहाँ आपको क्रिस्ट है और इसमें चुरिया में जो एक विशेष कोण पर या किसी Pitch पर जो विशेष कोण पर जो किसी कोण पर जो झुकाव में जितना आपको चुरिया कटी होती है, ठीक है, झुकाव में जितना चुरिया कटी होती है एक्सिस, एक्सिस से लेकर आपको जो जितने एक्सिस से लेकर जो झुकाव में चुरिया कटा होता है उसको बोलते हैं आपको Helix Angle कहते हैं, ठीक है। जो वह आपको यह देख रहे हैं इंडिकेट किया हुआ है Helix Angle का। उसको बाद आप देख रहे हैं कि मेजर डाया के बारे में समझ लीजिए कि मेजर डाया क्या होता है। तो सबसे बड़ा व्यास चुरिया के जो क्रिस्ट से क्रिस्ट तक की व्यास भी कह सकते हैं, या सबसे बड़ा व्यास जो होते हैं आपको बेलनाकार रड या आपको Nut Bolt या एंड स्क्रू आंतरिक मशीन के जो सुराख में जो चुरिया डला हुआ है, चुरिया कटा हुआ है उसका, उसमें क्रिस्ट से क्रिस्ट तक की जो व्यास होता है मेजर डाया कहलाता है। उसको बाद आपको पता होना चाहिए, उसको बाद Pitch जो की डाया जो होता है कि crest and root, crest and root, यहाँ ध्यान देंगे कि यहाँ आपको क्रिस्ट है एंड रूट दोनों के जो बीच में जो आपको जो बनता है आपको व्यास, ठीक है, उसके आप जो लिया जाता है जो वह काल्पनिक व्यास, उसको बोला जाता है आपको Pitch डाया, Pitch व्यास बोला जाता है। उसको बाद है कि आपको रूट से रूट, रूट से रूट, आप रूट समझ रहे हैं, रूट मतलब जड़ होता है और यह रूट मतलब जड़, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ से यह रूट है और यह दो फ्लैंक है, ठीक है, और इससे आपको जो ग्रुप बन रहा है, फिर उभार है, फिर यह ग्रुप बन रहा है, तो इस तरह से जो संरचना बन रहा है, तो क्या है, यह थ्रेड का संरचना है, ठीक है, और यह थ्रेड के संरचना है। तो इसमें आप जो देख रहे हैं कि यह क्या है, क्रिस्ट एंड रूट के जो रूट के जो बीच, रूट से रूट या रूट से रूट से जो व्यास बनता है, रूट से रूट से जो व्यास बनता है उसको बोलते हैं आपको माइनर डाया बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, माइनर डाया, ठीक है, रूट और रूट से व्यास जो बनेगा उसको बोलते हैं माइनर डाया बोलते हैं। उसको बाद है यह समझ गए हैं कि माइनर डाया एंगल तो आप समझ रहे हैं कि फ्लैंक से फ्लैंक के जो एंगल बनेगा इनक्लेड एंगल इसको बोलते हैं, तो यह आपको एंगल होता है। उसको बाद आपको क्रिस्ट से क्रिस्ट की दूरी Pitch कहलाता है, क्रिस्ट से क्रिस्ट की दूरी Pitch कहलाता है, या आपको दो दांतों के बीच की दूरी Pitch कहलाता है। इस तरह से भी आप कह सकते हैं। उसको बाद है कि फ्लैंक, ठीक है, फ्लैंक मतलब किनारे होता है, जो यह ग्रुप जो कटा, कटने के बाद जो दो किनारे जो उत्पन्न हुआ, जो दो किनारे जो बना, वह आपको फ्लैंक होता है। यह भी फ्लैंक है, यह भी फ्लैंक है, फ्लैंक फ्लैंक फ्लैंक, ठीक है। तो ये सभी आपको फ्लैंक होते हैं। उसको बाद आप ध्यान देंगे कि आपको रूट हो गया, ठीक है, डेप्थ जो गहराई जो होता है थोड़ा ध्यान दे देंगे आप। यहाँ देखिए कि आपको यहाँ से क्रिस्ट से आपको रूट तक की जो आपको डिस्टेंस यह गहराई होता है, ठीक है, तो यह आपको क्या है, डेप्थ है, जो यह चुरिया की डेप्थ कहलाता है यह, ठीक है। तो इस तरह से आप जो देखें कि किस तरह से यह चुरिया आपको होता है और यह किसका बना होता है, इसको यह इसको यह सभी संरचना जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं screw thread thermology, इसको कहा जाता है। अब देखिए थोड़ा सा अब इस पर आपको जो हम विचार करते हुए भागों पे आते हैं कि क्या है कि आप थोड़ा ध्यान देंगे कि यह एक बेलनाकार रड है, ठीक है, और इस बेलनाकार रड पे यह चुरिया कटा हुआ है और ये सभी भाग है, ठीक है, यह सभी भाग है। तो आप देख रहे हैं कि बेलनाकार रड पे, ठीक है, गहराई और उभार, ठीक है, देखिए गहराई और उभार, गहराई और उभार लेते हुए, ठीक है, विशेष कोण पर, विशेष कोण पर गहराई और उभार लेते हुए विशेष कोण पर ऐसे आपको बढ़ रहा है, विशेष कोण पे आपको लंबाई में जो संरचना बनती है, लंबाई में जो संरचना बनती है उसे कहते हैं कि थ्रेड या चुरिया कहते हैं। समझ गए? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको गहराई और उभार लेते हुए, गहराई और उभार लेते हुए विशेष कोण पर, ठीक है, विशेष कोण पर एक बेलनाकार वर्कपीस पर एक लंबाई की संरचना करती है, लंबाई की संरचना करती है, तो उसे कहते हैं आपको थ्रेड या चुरिया कहते हैं, ठीक है, समझ गए। उसको बाद आप यह पता होना चाहिए आपको, यह तो समझ गए कि आपको चुरिया क्या है, चुरिया के कौन कौन से भाग होते हैं और इसके जो चुरिया करता है तो कटने के बाद, जैसे देखिए चुरिया कटने के बाद आपको उपयोग के आधार पर जैसे किसी में जैसे single start and double start, ठीक है, ट्रिपल स्टार्ट, तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें जब झुकाव कोण जब बनता है तो उस क्रम में जो Pitch में जैसे डबल स्टार्ट रहेगा, डबल स्टार्ट में रहेगा, जब डबल क्रिस्ट एंड रूट का निर्माण होगा तो उस क्रम में आपको Pitch क्या हो जाएगा, आपको दुगना हो जाएगा। और ये क्या है, अभी सिंगल स्टार्ट बनाए हुए हैं तो Pitch और आपको Lead, Pitch और Lead आपको क्या होगा, बराबर हो जाएगा। Pitch एंड Lead के बारे में आपको पता होना चाहिए, Pitch क्या होता है, Lead क्या होता है। तो Pitch जो होता है कि दो दांतों के बीच की दूरी को Pitch कहते हैं, लेकिन नट द्वारा एक चक्र में जितना दूरी तय करता है आपको, ठीक है, बोल्ट पर, वह आपको होता है Lead होता है। जैसे कि यह आपको क्या है, बोल्ट है, ठीक है, यह बोल्ट पे यह चुरिया कटा हुआ है और यह संरचना बताए हुए हैं। और इस पर यदि नट हम चढ़ाएंगे, ठीक है, तो इस पर नट चढ़ाएंगे तो एक चक्र में जितना आगे बढ़ेगा वह क्या कहलाएगा, वह कहलाएगा आपको Lead कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग देखें कि किस तरह से आपको Lead क्या है और Pitch क्या है। उसको बाद हम लोग यह समझेंगे कि Lead एंड Pitch के बाद हम लोग यह समझेंगे कि Lead एंड Pitch के बाद आपको चूड़िया थ्रेड क्या है, थ्रेड कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में हम लोग समझते हैं, ठीक है। जैसे थ्रेड आप इसको क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इसको उतार लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।